All right guys, welcome back. तो आज मैं खरीद कर लाया हूँ एक best wireless microphone, खास करके बिगिनर्स यूट्यूबर्स के लिए, जो आता है IZI brand की तरफ से, जो हाल ही में कुछ दिन पहले लॉन्च हुआ है ओनली फॉर 4000 रुपीज़ में। और जैसे कि आप सभी को पता होगा कि IZI एक इंडियन ब्रांड है, साथ ही साथ लो बजट सेगमेंट में इस ब्रांड का हर एक प्रोडक्ट काफ़ी सही होता है। तो इसीलिए मैंने सोचा कि यार चलिए इसको भी हम बाई करके इसका फुल टेस्टिंग करके देखते हैं। तो इस वीडियो में हम इस wireless microphone को काफ़ी अच्छे से टेस्ट करके देखेंगे, इंडोर में भी चेक करेंगे, साथ ही साथ आउटडोर में भी चेक करेंगे। Then आप अगर इस बजट में एक wireless microphone लेना चाहते हैं तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करके कंटिन्यूली एंड तक देखते रहिए। डेफिनेटली गाइस आपका doubt clear हो जाएगा। तो यार हम देरी किस बात की कर रहे हैं, so let's get start.
All right guys, तो चलिए हम सबसे पहले इस wireless mic का एक छोटा सा अनबॉक्सिंग review देख लेते हैं कि इसके साथ क्या कुछ एक्सेसरीज वगैरह देखने को मिलता है। हालांकि इस wireless mic को आप हर एक डिवाइस में यूज़ कर सकते हैं, तो उससे पहले हम फीचर्स वगैरह भी देख लेते हैं। ओके, तो सबसे पहले यहाँ पे गाइस आप देख सकते हैं कि इस wireless mic को आप अप्रॉक्सीमेटली 20 मीटर्स तक डिस्टेंस में लेके जा सकते हैं। साथ ही साथ 15 आवर्स तक आपको नॉन स्टॉप रनिंग टाइम का बैटरी बैकअप देखने को मिल जाएगा। Then इस साइड में आप देख सकते हैं बहुत सारा फीचर्स मेंशन किया हुआ है, जस्ट लाइक डुअल चैनल 2.4 गीगाहर्ट्ज का देखने को मिलता है। साथ ही साथ 360 डिग्री में ऑडियो रिकॉर्ड कर पाएंगे। Then guys यहाँ पे देख सकते हैं प्लग एंड प्ले है, आप जस्ट, अ, फोन में अटैच करेंगे, साथ ही साथ कनेक्ट हो जाएगा। और इस माइक के अंदर आपको क्विक चार्जिंग का भी सपोर्ट देखने को मिलता है, जैसे कि 30 मिनट्स में आप 75% तक चार्ज कर पाएंगे। और उसके अलावा इस माइक के अंदर आपको नॉइस कैंसिलेशन का भी फीचर्स देखने को मिल जाता है। तो गाइस हम ज्यादा देरी नहीं करते हैं, फटाफट इस बॉक्स को हम ओपन कर लेते हैं। सो बॉक्स के अंदर आपको और एक लेदर बैग देखने को मिलता है, जस्ट लाइक इसका क्वालिटी देख सकते हैं। Then ये रहा गाइस हमारा microphone system. तो सबसे पहले यहाँ पे आप देख सकते हैं कि रिसीवर और माइक को चार्ज करने के लिए आपको एक USB type C data cable देखने को मिलता है। Then उसके बाद एक हेडफोन भी देखने को मिलता है। जब आप अपना माइक को यूज करेंगे तो उस टाइम आप पता लगा सकते हैं इसको यूज करके कि रिकॉर्ड ठीक से हो रहा है कि नहीं। Then उसके अलावा आपको दो विंड सेल भी देखने को मिलता है और उसके बाद 3 डेटा केबल्स देखने को मिलेगा अलग अलग डिवाइस में यूज करने के लिए। और अलग से आपको एक type C to lightning data cable देखने को मिलता है आईफोन में यूज करने के लिए। Then उसके अलावा और एक एक्स्ट्रा डेटा केबल देखने को मिलता है टाइप सी के साथ। और उसके बाद गाइस ये रहा हमारा microphone system, जो मेरे को एक काफी यूनिक सा डिजाइन लगा है। तो ये रहा रिसीवर। तो यहाँ पे आपको एक पावर बटन देखने को मिलेगा, साथ ही साथ एम एस बटन भी देखने को मिलता है। बट नीचे साइड में आपको एक चार्जिंग पोर्ट देखने को मिलता है यूएसबी टाइप सी के साथ। और उसके अलावा ऊपर साइड में आपको एक हेडफोन जैक देखने को मिलता है। और यहाँ पे आपको एक डिस्प्ले देखने को मिलता है, जिसको देख के आप आइडिया लगा सकते हैं कि चार्ज हो रहा है कि नहीं, या माइक, अ, रिसीवर से कनेक्ट हुआ है कि नहीं, साथ ही साथ रिकॉर्ड हो रहा है कि नहीं, तो आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। बट माइक के अंदर ना आपको वॉल्यूम प्लस और माइनस का भी फीचर्स देखने को मिलता है। सो आप अगर स्लो साउंड रिकॉर्डिंग करना चाहते हैं तो माइनस को यूज करके उसको रिकॉर्ड कर पाएंगे। साथ ही साथ लाउड रिकॉर्डिंग करना चाहते हैं तो आप वॉल्यूम प्लस देके लाउड साउंड रिकॉर्डिंग कर पाएंगे। और उसके अलावा आपको यहाँ पे नॉइस कैंसिलेशन का भी बटन देखने को मिलता है। साथ ही साथ आपको 3.5 एम एम का ऑडियो जैक भी देखने को मिल जाता है। तो चलिए हम इस माइक को सबसे पहले इंडोर में चेक करके देखते हैं कि sound quality किस तरीके का सुनने को मिलता है।
All right guys, तो ये रहा बोया का BYM1 wire वाला माइक का ऑडियो सैंपल।
तो जैसे कि सुन सकते हैं, और मैं आप लोगों को बता दूं कि मेरा फ्रंट साइड में टेबल फैन चल रहा है, तो आप लोगों को नॉइस कैंसिलेशन सुनने को मिल रहा है कि नहीं, सो आप लोग सुन सकते हैं। तो मैं थोड़ा सा साइलेंट हो जाता हूँ। Okay, and trust me guys, price के अकॉर्डिंग इस माइक का साउंड क्वालिटी एक्चुअल में काफ़ी इंटरेस्टिंग है। तो चलिए इस बार हम टेस्ट करके देखते हैं हमारा IZI X wireless microphone को।
तो गाइस अभी साउंड रिकॉर्डिंग हो रहा है इस IZI X wireless microphone से। तो क्लियरली गाइस इसका साउंड क्वालिटी आप लोग सुन सकते हैं। ओके, और जैसे कि मैंने आप लोगों को बताया था कि मेरा फ्रंट साइड में एक टेबल फैन चल रहा है, तो उस हिसाब से आप लोगों को नॉइस सुनने को मिल रहा है कि नहीं, तो आप लोग क्लियरली सुन सकते हैं। तो मैं थोड़ा सा साइलेंट हो जाता हूँ। ओके, तो चलिए मैं आप लोगों को थोड़ा सा एक इंट्रो दे देता हूँ। सो हाई गाइस, कैसे हो सब? उम्मीद करता हूँ कि बहुत ही बढ़िया होंगे। तो प्लीज़ गाइस वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि अभी जो मैं वीडियो शूट कर रहा हूँ ना वो रात का तीन बज रहा है, ठीक है। तो प्लीज़ यार इसके लिए वीडियो को लाइक कर दीजिए। सो चलिए इस बार हम विंड सील को लगा के देखते हैं कि कितना नॉइस रिड्यूस करता है। सो गाइस अभी साउंड कैसा रिकॉर्ड हो रहा है तो आप लोग क्लियरली सुन पा रहे होंगे। तो जस्ट लाइक मान लीजिए कि आप अगर इंडोर में इस माइक से साउंड रिकॉर्डिंग करते हैं कॉलर में लगा के कुछ इस तरीके से, तो उस टाइम कैसे साउंड शूट होगा तो आप लोग अभी सुन पा रहे होंगे। ओके सो गाइस अभी साउंड कैसा सुनने को मिल रहा है तो आप लोग सुन पा रहे होंगे। तो चलिए इस बार हम नॉइस कैंसिलेशन को ऑन करके देखते हैं कि किस तरीके का साउंड क्वालिटी सुनने को मिलता है। ऑल राइट, तो यहाँ पे गाइस आपको एक बटन देखने को मिलता है, सिंपल से आपको टैप करना है, ठीक है। तो जैसे कि देख सकते हैं यहाँ पे माइक का जो आइकन है वो ब्लू कलर में जल चुका है, यानी कि नॉइस कैंसिलेशन ऑन हो चुका है। सो अभी गाइस साउंड कैसा सुनने को मिल रहा है तो आप लोग क्लियरली सुन पा रहे होंगे। तो चलिए मैं आप लोगों को थोड़ा सा एक इंट्रो दे देता हूँ। So hi guys, welcome back. तो कैसे वो सब, उम्मीद करता हूँ कि बहुत ही बढ़िया होंगे। तो ओवरऑल इस माइक का साउंड क्वालिटी अभी तक आप लोगों को कैसा लगा है, so please tell me now in the comment section. तो चलिए हम आउटडोर में जाके चेक करके देखते हैं कि एक्चुअली साउंड क्वालिटी किस तरीके का सुनने को मिलता है।
सो गाइस अभी मैं आ चुका हूँ आउटडोर में। देन अभी जो साउंड रिकॉर्डिंग हो रहा है गैलेक्सी S twenty one F E का इंटरनल माइक्रोफोन से। ओके, और मैं आप लोगों को बता दूं कि मेरा घर का बगल से ही एक रोड जाता है इस साइड में, और रोड के अंदर बहुत सारा गाड़ी चल रहा है, तो उस हिसाब से आप लोगों को नॉइस कैंसिलेशन का भी पता लग जाएगा। तो चलिए इस बार हम टेस्ट करके देखते हैं IZI X wireless microphone को कि किस तरीके का साउंड क्वालिटी सुनने को मिलता है।
ऑल राइट गाइस, तो अभी साउंड रिकॉर्डिंग हो रहा है इस IZI X wireless microphone से। देन आउटडोर में साउंड क्वालिटी किस तरीके का सुनने को मिल रहा है तो आप लोग क्लियरली सुन पा रहे होंगे, ठीक है। तो मैं विदाउट विंड सील के साथ रिकॉर्ड कर रहा हूँ, तो फिर भी नॉइज़ का भी आप लोगों को पता चल जाएगा। तो चलिए मैं थोड़ा सा नॉइज़ कैंसिलेशन को ऑन करके देखता हूँ कि साउंड क्वालिटी किस तरीके का सुनने को मिलता है। ओके, तो यहाँ पे नॉइज़ कैंसिलेशन का बटन दिया हुआ है, तो हम सिंपल से इसमें क्लिक कर, तो गाइस अभी साउंड कैसा शूट हो रहा है तो आप लोग सुन पा रहे होंगे। तो चलिए मैं आप लोगों को थोड़ा सा एक इंट्रो दे देता हूँ। सो हाई गाइस, कैसे हो सब? उम्मीद करता हूँ कि बहुत ही बढ़िया होंगे। बट इस माइक का आप लोगों को आउटडोर साउंड क्वालिटी कैसा सुनने को मिल रहा है, सो प्लीज़ मेरे को बताइएगा कमेंट बॉक्स में। तो चलिए इस बार हम विंड सील को लगा के देखते हैं कि कितना नॉइज़ को रिड्यूस करता है, ठीक है। तो उससे पहले मैं नॉइज़ कैंसिलेशन को फिर से दोबारा ऑफ कर देता हूँ।
तो गाइस मैंने ऑफ कर दिया है, ठीक है। तो मैं इसके अंदर विंड सील को लगा देता हूँ। ऑल राइट, तो मैंने विंड सील को लगा दिए हैं। तो कॉलर में लगा के हम साउंड को रिकॉर्ड करेंगे इस बार।
सो गाइस अभी किस तरीके का sound quality सुनने को मिल रहा है तो आप लोग क्लियरली सुन पा रहे होंगे। और गाइस आज ना बहुत बारिश हो रहा है, मतलब 10 मिनट के अंदर अंदर जो है बारिश आ जाता है, तो काफ़ी दिक्कत हो रहा है इस वीडियो को शूट करने के लिए। तो चलिए हम थोड़ा सा slowly and loudly sound recording करके देखते हैं। तो उसके लिए आपको यहाँ पे वॉल्यूम प्लस और माइनस का बटन देखने को मिल जाएगा। सिंपली आपको माइनस करना है तो आप स्लोली साउंड रिकॉर्डिंग कर पाएंगे कुछ इस तरीके से। तो अभी स्लोली साउंड रिकॉर्डिंग हो रहा है। देन अगर आप लाउडली रिकॉर्ड करना चाहते हैं तो यहाँ पे आप वॉल्यूम प्लस में प्रेस करके लाउडली साउंड रिकॉर्ड कर पाएंगे, ठीक है।
तो चलिए इस बार हम इस माइक का डिस्टेंसिटी चेक करके देख लेते हैं कि कितना मीटर्स तक इसको आप लेके जा पाएंगे। हालांकि मैं घर का छत के ऊपर हूँ तो छत मेरा उतना ज़्यादा है नहीं, तो फिर भी मैं थोड़ा सा आगे मुड़ के जाऊँगा, ठीक है। तो मैं इसको कॉलर में लगा देता हूँ। तो उससे पहले मैं थोड़ा सा और एक बार नॉइस कैंसिलेशन को ऑन कर देता हूँ, ठीक है। तो अभी नॉइस कैंसिलेशन फिर से दोबारा ऑन हो चुका है।
देन मैं आप लोगों को बता दूं कि मेरा मोबाइल स्टैंड से हमारा छत का उस पार मतलब अप्रॉक्सीमेटली 20 मीटर्स के आसपास हो जाएगा। तो चलिए हम आगे मुड़ के जाते हैं कि sound quality ठीक ठाक तरीके से रिकॉर्ड होता है कि नहीं, तो आप लोगों को पता चल जाएगा, ठीक है। तो गाइस मैं जा रहा हूँ। तो अभी गाइस साउंड कैसा सूट हो रहा है तो आप लोग क्लियरली सुन सकते हैं। और जैसे कि मैंने आप लोगों को बताया था, मेरा घर का बगल में ही एक रोड जाता है और गाड़ी भी बहुत सारा चल रहा है, तो उस हिसाब से आप लोगों को नॉइस कैंसिलेशन का पता चल जाएगा। तो अभी नॉइस कैंसिलेशन को ऑफ करके मैं मतलब साउंड रिकॉर्डिंग कर रहा हूँ, ठीक है। तो कुछ इस तरीके का sound quality आपको इस wireless microphone से सुनने को मिल जाएगा। तो मैं फिर से दोबारा नॉइस कैंसिलेशन को ऑफ करके देखता हूँ, ठीक है। तो गाइस मैंने नॉइस कैंसिलेशन को ऑन कर चुके हैं। देन अभी साउंड कैसा सूट हो रहा है तो आप लोग सुन पा रहे होंगे। सो ओवरऑल गाइस इस IZI X wireless microphone का sound quality कैसा है प्राइस के अकॉर्डिंग, सो आप लोगों को क्लियरली पता चल गया होगा कि आउटडोर में sound quality कैसा सुनने को मिलता है, साथ ही साथ इनडोर में किस तरीके का साउंड सुनने को मिलता है, ठीक है। तो गाइस यही था मेरा आज का वीडियो इस IZI X wireless microphone का फुल डिटेल्स review के बारे में। सो उम्मीद करता हूँ कि आप लोगों का हर एक doubt clear हो गया होगा। तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, ओके। तो चलिए गाइस हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में और एक मजेदार वीडियो के साथ। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।